हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करेंगे characteristics of sound की। हम तीन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करेंगे, एक है loudness, दूसरा Pitch और तीसरा है Quality. इन्हीं कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर हम दो साउंड्स को एक दूसरे से डिस्टिंग्विश कर पाते हैं। ऑन द बेसिस ऑफ या with the help of these three characteristics we can distinguish two sounds from one another. और ये तीन कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसा मैंने कहा, नंबर वन इज loudness. जो physics नहीं जानते हैं उनको भी इन क्वांटिटीज के बारे में या इन प्रॉपर्टीज कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पता होता है, क्योंकि ये तीनों हैं हमारे ईयर के सेंसेशंस। उनमें से पहला है loudness, दूसरा है Pitch और तीसरा है Quality. अब आपको physics नहीं भी आती है तो भी यदि मैं आपसे पूछता हूं कि शाउट और विस्परिंग में से कौन सा साउंड ज्यादा लाउड है, तो आप बोलेंगे शाउट। तो शाउट और विस्परिंग, इनके बीच फर्क किस बात का है? Loudness का फर्क है। इस तरह हम पहचानते हैं loudness से कि वो शाउट है या फिर वो विस्परिंग है, फॉर एग्जाम्पल, या फिर रोरिंग ऑफ लायन और हमिंग ऑफ बी में भी loudness का फर्क होता है, जिसको हमारा ईयर समझ पाता है। तो loudness इसी से, इसी के बेसिस पर आप बताते हैं कि वो शाउट है या वो विस्परिंग है। फिर यदि मैं आपसे पूछता हूं कि मेल वॉइसेस वो श्रिल होती हैं, ग्रेव होती हैं, तो male voices are grave, whereas female voices are shrill. तो श्रिलनेस और ग्रेवनेस, हिंदी में जिसको बोलते हैं तीखी आवाज, तो तीखी आवाज है, जैसे वायलिन की आवाज होगी या गिटार की आवाज होगी तो वो होती है श्रिल, और तबले की आवाज होगी तो वो होती है ग्रेव। तो श्रिलनेस और ग्रेवनेस, इसका परसेप्शन कहलाता है Pitch, कि वो आवाज श्रिल है या वो ग्रेव है। और Quality से आप बता पाते हैं कि वो साउंड म्यूजिकल है या फिर वो नॉइस है, म्यूजिकल है या वो नॉइस है। इस तरह ये तीन हमारे सेंसेशंस हैं, loudness, Pitch और Quality. Loudness से आप बता पाते हैं कि वो साउंड शाउट है या विस्परिंग है। Pitch से आप बता पाते हैं कि वो श्रिल है या ग्रेव है। ग्रेव मतलब मोटी आवाज।
और तीक्ष्ण कानों को चुभने वाली आवाज होगी तो उसको हम बोलेंगे श्रिल है वो साउंड। शाउट मतलब समझ जाना loudness ज्यादा है विस्परिंग के रिलेटिव। और म्यूजिकल और नॉइस इसको हम वेव फॉर्म से बता सकते हैं। वैसे तो loudness और Pitch को भी हम वेव फॉर्म से मालूम कर सकते हैं। Loudness का लेना देना होता है intensity of sound के साथ में। अभी मैं आपको बताता हूं कि intensity ये है ऑब्जेक्टिव और loudness ये सब्जेक्टिव है। किसी क्वांटिटी को हम ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव क्यों और कैसे कहते हैं वो अभी हम समझते हैं आगे। और हमको सबसे पहले इसे ही पढ़ना है, इसी में न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स बनाई जाती हैं। आपने वो रिलेशन पढ़ा होगा, beta sound level is equal to ten log I by I naught, उस पर बेस्ड प्रॉब्लम्स पूछी जाती हैं, साउंड लेवल की प्रॉब्लम्स, तो वो हम करेंगे अभी। तो loudness का लेना देना है intensity of sound के साथ, और intensity एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है। तो intensity यदि एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है और intensity और loudness भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो नहीं होते पर डिपेंडेंट होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि loudness ये एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है। और वेव फॉर्म को देखकर आप बता सकते हैं कि वो साउंड लाउड साउंड है या वो फेंट साउंड है कंपैरिजन में। जैसे मान लो ऐसा कोई वेव फॉर्म बना हुआ है और दूसरा वेव फॉर्म इस तरह का है, तो आप देख रहे हैं इसमें एम्पलीट्यूड कम है, इसमें एम्पलीट्यूड ज्यादा है, तो ये वाला साउंड ज्यादा लाउड होगा। यानी एम्पलीट्यूड के बेसिस पर भी हम loudness को बता सकते हैं। इसको हम आगे अभी पढ़ेंगे। Pitch का लेना देना होता है फ्रीक्वेंसी के साथ में, फ्रीक्वेंसी के साथ में फिर से फ्रीक्वेंसी ये ऑब्जेक्टिव है और Pitch ये है सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव का मतलब होता है पर्सन टू पर्सन जो वेरी करता है। एक ही Pitch का साउंड किसी को श्रिल लग सकता है, किसी को ग्रेव लग सकता है, उसके कान के सेंसेशन पर वो बेस्ड होता है। तो Pitch यह है सब्जेक्टिव और फ्रीक्वेंसी है ऑब्जेक्टिव। और Quality का लेना देना होता है वेव फॉर्म के साथ में। पहले Pitch की बात कर लें थोड़ी सी। तो Pitch कब हमको श्रिल महसूस होगा? जब फ्रीक्वेंसी होगी ज्यादा, ज्यादा फ्रीक्वेंसी का साउंड है। जैसे जो स्ट्रिंग वाले इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, वो क्यों श्रिल साउंड प्रोड्यूस करते हैं? क्योंकि उससे प्रोड्यूस होने वाले साउंड की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। और ग्रेव यदि है साउंड तो फ्रीक्वेंसी होती है कम। म्यूजिकल का मतलब है वेव फॉर्म यदि आइडेंटिकल है, हमेशा वही वेव फॉर्म बना हुआ है, तो साउंड होता है म्यूजिकल। और वेव फॉर्म लगातार अब्रप्टली यदि वो चेंज हो रहा है, बार बार चेंज हो रहा है, कभी ज्यादा कभी कम, या वेव फॉर्म यदि बदल रहा है कहें, तो वो हो जाती है नॉइस। और नॉइस का मतलब होता है मिक्सिंग ऑफ मेनी वेव्स। बहुत सारे म्यूजिकल साउंड्स भी यदि सिंक्रोनाइज नहीं होंगे, स्टेप आउट हो जाएंगे वो साउंड्स, तो वो सब मिलकर बन जाता है नॉइस। इसको अभी हम समझेंगे। तो कुल मिला के कहना यह है कि कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या है, तो ये तीन प्रॉपर्टीज हैं या तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिनके बेसिस पर हम दो साउंड्स को डिस्टिंग्विश कर पाते हैं एक दूसरे से। loudness, इसी से आप बता पाते हो कि वो शाउट है या वो विस्परिंग है। और Pitch के बेसिस पर आप बताते हैं कि वो श्रिल है या वो ग्रेव है। और Quality के बेसिस पर हम बताते हैं म्यूजिकल है या वो नॉइस है। अब हमको डिटेल में इसको पढ़ना है, loudness को। आगे आप साउंड लेवल का फॉर्मूला डिराइव करेंगे तो थोड़ा सा लॉगरिथम देख कर रखें तो आपको इजी हो जाएगा, उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी। लॉगरिथम के लिए अलग से एक मैं वीडियो बना रहा हूं, वो भी आप ज़रूर देखना। कई जगह Physics में लॉगरिथम हम यूज़ करते हैं, मैथ्स और केमिस्ट्री में तो आप यूज़ करते ही हैं, पर लॉग का आपको थोड़ा आइडिया होगा तो प्रॉब्लम्स आपसे आसानी से बनेंगी। तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं loudness. तो अब हम डिस्कस करेंगे पहला characteristics loudness of sound. पर उसके पहले थोड़ी सी बात करेंगे intensity of sound की। आप जानते हैं sound is a form of energy, sound is a form of energy. तो intensity of sound से क्या मतलब है? intensity का मतलब है average energy crossing normal to unit area in unit time. किसी सरफेस एरिया से मान लो साउंड पास हो रहा है, ट्रेवल कर रहा है, तो जितनी एवरेज एनर्जी यूनिट एरिया से यूनिट टाइम में क्रॉस हो जाएगी उसे ही कहते हैं intensity of sound. Average energy crossing per unit area per unit time normal to that area is called intensity of sound. इसको आई से डिनोट कर सकते हैं। और इसका एक फॉर्मूला आपको याद रखना चाहिए, half rho, rho is density of the medium in which sound is travelling. Rho आएगा यहां पर, फिर आएगा velocity of sound in that medium, फिर ओमेगा स्क्वायर, यह है एंगुलर फ्रीक्वेंसी, और कैपिटल ए यह है amplitude, amplitude of the wave. तो half rho v omega square a square is intensity of sound, average energy crossing per unit area per unit time. तो ये फॉर्मूला याद रखना चाहिए intensity का। फिर intensity की यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट कैसे बनाएंगे? ई क्या है, एनर्जी मतलब जूल, एरिया यानी मीटर स्क्वायर, और यहाँ आएगा सेकेंड। और जूल पर सेकेंड क्या होता है? वो होता है वॉट। तो वॉट पर मीटर स्क्वायर। यूनिट भी अपना मतलब बताती है। Power per unit area direct आप कह सकते हैं average energy per unit area per unit time. तो हमने एवरेज एनर्जी को यदि टाइम से डिवाइड कर दिया तो हम बोल सकते हैं एवरेज पावर। तो average power crossing unit area normal to that area is called intensity. तो इसकी यूनिट वॉट पर मीटर स्क्वायर ये याद रखनी चाहिए। अब intensity of Sound ये ऑब्जेक्टिव है या सब्जेक्टिव है? तो ये है ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्टिव है। तो ऑब्जेक्टिव होने का मतलब क्या है कि मेजरेबल है, और जितना इसका मेजर होगा, मतलब जितनी इसकी वैल्यू आएगी वो पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं करेगी, सबके लिए वो एक जैसी होगी, इसलिए इसको कहते हैं ऑब्जेक्टिव। अभी हम पढ़ेंगे कि loudness और intensity ये भी आपस में रिलेटेड है, पर loudness ये सब्जेक्टिव है, ये सब्जेक्टिव है। इसका मतलब इसको मेजर तो कर सकते हैं पर इसका percep-, perception person to person vary करेगा, इसलिए हम बोलते हैं loudness is subjective, intensity of sound is objective. और intensity of Sound का जो परसेप्शन है उसी को loudness कहते हैं। intensity of Sound जो हम फील करते हैं, intensity of Sound की जो हमें फीलिंग होती है उसको कहते हैं loudness. और इसी के बेसिस पर हम बता पाते हैं कि कोई आवाज वो शाउट है या वो विस्परिंग है। आगे अभी हम इसका एक स्केल बनाएँगे loudness के लिए, लॉगरिथमिक स्केल। तो आगे बढ़ते हैं, तो अब बात करेंगे loudness की। Loudness मतलब होता है sensation received by ear due to intensity of sound. Intensity of sound का जो परसेप्शन है उसको कहते हैं loudness, जो Sound का एक कैरेक्टरिस्टिक है और जिसके बेसिस पर हम बता सकते हैं कि शाउट और विस्परिंग में क्या फर्क है, उसको कहते हैं loudness. और अभी हमने बोला था आपसे कि loudness ये सब्जेक्टिव क्वांटिटी है, इसको मेजर तो कर ही सकते हैं पर पर्सन टू पर्सन इसका जो परसेप्शन है वो अलग-अलग हो सकता है। वेबर और फेचनर नाम के साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंटली intensity और loudness के बीच रिलेशनशिप एस्टैब्लिश किया। पहले समझते हैं हम limit of hearing. Limit of hearing, और कंफ्यूज नहीं होना है, एक और लिमिट आपने पढ़ी हुई है जिसको कहते हैं limit of audibility. Limit of audibility वो क्या होती है? वो है 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज, मतलब 20,000 हर्ट्ज। ये जो रेंज है फ्रीक्वेंसी की, इसको कहते हैं लिमिट ऑफ ऑडिबिलिटी। मतलब हमारा कान 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच फ्रीक्वेंसी के साउंड को सुन सकता है। पर यहां हम बात कर रहे हैं लिमिट ऑफ हियरिंग की। This is not limit of audibility. Limit of hearing क्या है? तो सबसे छोटी intensity जिसका हमारा कान जिसको सेंस कर सकता है, जिसका परसेप्शन हमको हो सकता है, वो थ्रेशोल्ड है ऑडिबल साउंड का, और वो है ten raise to the power minus twelve watt per metre square. ये सबसे कम intensity जिसके लिए हमारा कान रिस्पॉन्ड करता है। और जो थ्रेशोल्ड है पेन का, मतलब मैक्सिमम intensity जो हम सुन सकते हैं, जिसके आगे यदि intensity हुई तो वो कानों को नुकसान पहुंचा सकती है। यानी यह है threshold of pain 1 watt per metre square. और आप देख रहे हैं ये बहुत वाइड रेंज है, बहुत बड़ी रेंज है। और हमको इसको मेजर करने के लिए, loudness को मेजर करने के लिए एक स्केल बनाना है। लीनियर स्केल यदि आप बनाएंगे intensity का या loudness का, तो ऐसा स्केल बनाना मुश्किल काम है, क्योंकि ये बहुत बड़ी रेंज है। इधर देख रहे हैं आप ten to the power minus twelve से 1, तो कितने डिविजन्स होंगे यदि लीनियर स्केल बनाएंगे, आप कल्पना ही कर सकते हैं। यानी लीनियर स्केल बनाना बहुत मुश्किल काम है। और इसलिए जैसा मैंने कहा, वेबर और फेचनर ने loudness और intensity के बीच एक रिलेशनशिप एस्टैब्लिश किया और उसी रिलेशनशिप से हमने बनाया है एक logarithmic scale to measure this quantity loudness. और इसी से अभी डेफिनेशन निकल कर आएगी साउंड लेवल की, फिर हम न्यूमेरिकल्स पर आएंगे। तो ये है लिमिट ऑफ हियरिंग, बहुत बड़ी रेंज, तो इसलिए वो लॉगरिथमिक स्केल बनाया गया। तो अब हम बात करेंगे किसकी, वेबर फेचनर के उस रिलेशन की, और उसी से फिर अभी एस्टैब्लिश करेंगे लॉगरिथमिक स्केल। इसको क्या बोलेंगे हम, आई नॉट कहा करेंगे इस intensity को। उस स्केल में हम इसी को रेफरेंस intensity बनाएंगे और इससे किसी दूसरी intensity का हम डिफरेंस फिर बताया करेंगे, उसको कहते हैं साउंड लेवल। अभी मैं उसको आपको क्लियर करता हूं।
तो अब बात करेंगे उस लॉगरिथमिक स्केल की। तो जैसा पहले मैंने कहा आपसे कि वेबर फेचनर ने, वेबर फेचनर ने एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर intensity of sound और loudness के बीच एक रिलेशन एस्टैब्लिश किया। Experimentally they found L is equals to K log I, इसमें ये K क्या है, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है, I is intensity and L is loudness, तो L is equals to K log I। मोटे मोटे तौर पर हम ये कह सकते हैं कि loudness intensity पर डिपेंड करती है और intensity डिपेंड करती है स्क्वायर ऑफ एम्पलीट्यूड पर। यानी साउंड का एम्पलीट्यूड यदि ज्यादा होगा तो intensity ज्यादा होगी, loudness ज्यादा होगी। तो ऐसा एक रिलेशन बताया वेबर फेचनर ने एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर। अब हमको बनाना है वो लॉगरिथमिक स्केल। उसके लिए जो intensity हम रेफरेंस intensity लेंगे वो कौन सी है, वो है ten raise to the power, ten raise to the power minus twelve, ten raised to the power minus twelve watt per metre square. इसको हम बनाएंगे रेफरेंस, इसको मैं लिखता हूं आई नॉट, और इसके करस्पॉन्डिंग loudness है मान लो एल वन, loudness है एल वन, ये पहली बात। और दूसरा, कोई साउंड है जिसकी intensity है आई और हमें इसे कंपेयर करना है, मतलब इधर intensity यदि आई नॉट से आई हो जाती है तो इधर loudness एल वन से एल टू जो हो जाएगी वो कितनी होगी loudness. तो एक बात अभी दिमाग में रख लें, अभी हम एक रिलेशन बनाएंगे उसमें आप ये देखेंगे कि इस आई नॉट को तो हम क्या कर रहे हैं, इसका मल्टीपल या फ्रैक्शन ले रहे हैं, पर इधर एल वन एल टू में आएगा डिफरेंस, यानी ऐसी एक इक्वेशन बनाएंगे जिसके आर एच एस में रेशो होगा और एल एच एस में होगा डिफरेंस। ये अजीब सी बात लगती है पर ये अभी मैं आपको समझाऊंगा और यही इसमें समझने जैसी चीज है। तो पहले तो ये रिलेशन दिमाग में आ जाए, L is equal to K log I। और जैसा मैंने कहा कि आई नॉट ये क्या है, थ्रेशोल्ड ऑफ ऑडिबल साउंड, सबसे छोटा साउंड जो हम सुन सकते हैं, सबसे कम intensity, उसको मैंने लिख लिया आई नॉट, और इसके करस्पॉन्डिंग loudness है मान लो एल वन। तो इस रिलेशन से इसके लिए कैसी इक्वेशन बना ली जाएगी, L one is equal to log, अब के कहाँ गया, तो यूनिट्स इस तरह की चूज करते हैं कि वो के वन हो जाता है। तो यहां हम लिखेंगे L one is equal to log I naught.
अब एक बात याद रखें कि ये जो लॉग लिखा हुआ है ये कौन सा लॉगरिथम है, तो यह है कॉमन लॉगरिथम जिसमें बेस होता है 10। एक और होता है ना नेचुरल लॉगरिथम, उसमें बेस होता है स्मॉल ई, पर अनलेस स्टेटेड कुछ नहीं बोला हुआ है तो यह है कॉमन लॉगरिथम। तो L one is equal to हो गया लॉग आई नॉट। और एक बात और, वो ये कि ये काम हम कर रहे हैं एट 1 किलो हर्ट्ज। 1 किलो हर्ट्ज वो फ्रीक्वेंसी होती है जिस पर ह्यूमन आई मोस्ट सेंसिटिव होता है। और loudness की एक यूनिट होती है phon, phon एफ नहीं P H O N, phon. और एक यूनिट होती है Bel. ये दोनों यूनिट्स एग्री हो जाती हैं इस फ्रीक्वेंसी पर, यानी ये सब बात जो हो रही है ये हो रही है 1 किलो हर्ट्ज पर। तो आई नॉट, इसको हमने रेफरेंस intensity बनाया, उसके करस्पॉन्डिंग loudness है एल वन, तो एक इक्वेशन बनाया L one is equal to log I naught. और दूसरी intensity वो है आई, उसके लिए इक्वेशन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, L two is equal to log I. अब क्या करते हैं, अब एल टू में से एल वन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। ये दो इक्वेशंस बनी है, ये इक्वेशन 1, ये इक्वेशन 2। और अब एल टू में से एल वन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो L two minus L one साफ तौर पर यह है डिफरेंस इन loudness, ये डिफरेंस इन loudness है। और इधर क्या होगा, इधर आप लिखेंगे log I minus log I naught, ऐसा लिखेंगे। और अब आपको लॉगरिथम की प्रॉपर्टीज मालूम होंगी, log m minus log n, ये होता है लॉग एम अपॉन एन। तो यहाँ मैं 10 लिख देता हूं, पर यदि नहीं भी लिखा हो तो आप मान लेंगे कि बेस है 10, तो यहाँ आएगा log base 10 I upon I naught, I upon I naught is equal to, ये क्या आया है L two minus L one, ये है डिफरेंस इन loudness और इसको कहते हैं साउंड लेवल। ध्यान से सुना होगा आपने, इसको कहते हैं साउंड लेवल। तो beta is equal to log base 10 I upon I naught, ये आया है हमारे पास में साउंड लेवल का formula, this is sound level. और इस इक्वेशन की खूबसूरती यह है कि इसके इधर आर एच एस में ये रेशो है intensity का, जबकि एल एच एस में यह है डिफरेंस। यानी यहां आप यदि ऐसा कहते हैं कि intensity डबल हो गई और उसको सॉल्व करते हैं लॉग बेस 10 2 लिखकर, तो इस तरफ आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा change in loudness, difference in loudness. उसके अलावा इसकी यूनिट जो होगी वो होगी bel, B E L, in the honour of क्या था उसका नाम? Alexander Graham Bell, inventor of telephone. उसके ऑनर में ये यूनिट है Bel. तो ये साउंड लेवल की यूनिट हुई। अब इसको आगे बढ़ाते हैं। बीटा इज इक्वल टू, क्योंकि वो जो साउंड हम सुनते हैं वो डेसिबल्स में होते हैं, Bel में नहीं होते, और डेसी का मतलब होता है वन टेंथ। तो क्या करेंगे इस इक्वेशन को, पहले इस इक्वेशन को रिपीट करता हूं। Beta is equal to log I, यानी नई intensity upon reference intensity. Reference intensity हमने इसे बनाया हुआ है। यह threshold of audible sound ten raise to the power minus twelve watt per metre square. तो क्या करेंगे, करेंगे ये कि इस इक्वेशन को, ये है किसमें अभी, ये इक्वेशन है Bel में, इसको लिख देता हूं मैं Bel. और अब क्या किया, अब यहां दस का गुणा और दस का भाग लगा दिया, टेन से मल्टीप्लाई किया इस इक्वेशन को और टेन से कर दिया डिवाइड। तो log base ten I upon I naught into, यहां क्या लिखना है, वन बाई टेन Bel. और वन बाई टेन Bel का मतलब क्या है, decibel. यानी इक्वेशन कैसी बन गई, इस तरह की इक्वेशन बन गई, beta is equal to ten log ten तो ये आएगा, ये चीज क्या बन जाएगी, decibel, यानी log base ten I upon I naught, और इसको डब्बे में बंद करें और इसकी यूनिट लिखें decibel. तो इक्वेशन ये इस तरह से आई है। डेरिवेशन करना इसलिए जरूरी है कि अभी हमने रेफरेंस इसको बनाया है, पर किसी भी साउंड को आप रेफरेंस बना सकते हैं, और ऐसा स्केल बना लिया, इसको कहते हैं लॉगरिथमिक स्केल। तो ये छोटा हो जाएगा, स्केल छोटा होने से इजीली वो loudness आप मेजर कर सकते हैं, साउंड लेवल को मेजर कर सकते हैं। तो ये इक्वेशन याद रखें, बीटा, बीटा क्या है, sound level, difference in loudness, change in loudness is equal to, ये टेन पहले से आता है, इनटू लॉग बेस टेन, यहां आएगा आई बाय आई नॉट। अब आप इस इक्वेशन में यदि आई को कर देते हैं आई नॉट, इसका मतलब क्या हुआ, ये जो रेफरेंस की intensity थी खुद से ही उसे कंपेयर कर दिया। इस तरफ आई नॉट है, ये आई नॉट कर लें तो यहां कितना आएगा वन, और लॉग बेस टेन वन, इसका मतलब आप समझते होंगे कि टेन के ऊपर कितना पावर रेस कर दें कि वन आ जाए, ऑब्वियसली वो होगा जीरो, यानी ये साउंड जो है ये है जीरो decibel का साउंड, यानी डिफरेंस उसका जीरो decibel होगा इसके साथ में, आई नॉट के साथ में। तो हमेशा याद रखें कि ये जो इधर है ये है रेशो और इधर है ये डिफरेंस, या यह है चेंज इन loudness. तो ऐसा स्केल हम यूज करते हैं Sound लेवल के लिए या loudness के लिए। अब इसके ऊपर प्रॉब्लम्स करेंगे, पर उसके पहले इस इक्वेशन का किस तरह से यूज किया जाता है ये मैं आपको बताऊंगा, कुछ न्यूमेरिकल्स बताऊंगा, ताकि कुछ एग्जाम्पल्स दूंगा जिससे आपको इसको यूज करना आ जाए कि ये इक्वेशन हमको यूज करना क्या है और ये, ये इक्वेशन हमको बताती क्या है। इसको और थोड़ा सा और अच्छे से समझ लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। तो अभी जो हमने साउंड लेवल के लिए इक्वेशन डिराइव किया उसको एक बार और समझते हैं। बीटा इज इक्वल टू हमने लिखा था ten log base ten I upon I naught. हमको क्या क्या याद रखना चाहिए इसमें से? आई नॉट क्या है? आई नॉट है रेफरेंस intensity, कितनी? Ten raise to the power minus twelve watt per metre square, threshold of hearing. और जब intensity को आई नॉट से आई कर देते हैं तब साउंड लेवल में आने वाला चेंज है बीटा। ये टेन कब आता है? जब हम आंसर फाइंड कर रहे होते हैं decibel में, और Bel में यदि आप फाइंड करेंगे तो ये टेन नहीं आएगा, ये याद रखना चाहिए। अब कुछ एग्जाम्पल्स हम लेते हैं। पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम threshold of, threshold of hearing, मतलब मिनिमम intensity का साउंड जो हम सुन सकते हैं वो कितना है? वो है ten raise to the power minus twelve watt per metre square. Intensity पहले कितनी थी? आई नॉट, आई नॉट भी यही था और intensity आई भी यही है। तब चेंज इन साउंड लेवल कितना होगा ये हम फाइंड करना चाहते हैं। तो यदि ये दोनों ही आई नॉट हैं तो कैसा आएगा equation? Beta is equal to ten log base ten, यहां आएगा वन, यहां आएगा वन। और इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सिर्फ इसकी बात मैं कर रहा हूं। ऐसे सोचना चाहिए कि टेन के ऊपर क्या पावर रेज करें कि आंसर आ जाए वन। क्या पावर रेज करेंगे? Zero. Anything raise to the power zero is one. तो ये सब कुछ खत्म होकर क्या आ जाएगा? Zero decibel. और ये तो ऑब्वियस है क्योंकि हमारा रेफरेंस है आई नॉट और उसे हम आई नॉट बनाकर चेंज इन साउंड लेवल जानना चाह रहे हैं, तो, तो जीरो ही आएगा। अब लोअर क्लासेस के बच्चों से यदि पूछें कि क्या हमको जीरो decibel का साउंड सुनाई देता है, decibel तो उन्होंने सुना होता है, जीरो decibel का साउंड क्या हम सुन सकते हैं? तो वो बोलेंगे नहीं सुन सकते। सच क्या है कि उसको हमने रेफरेंस बनाया, उसे हमने जीरो ले लिया है, उसके रिलेटिव फिर हम चेंज इन साउंड लेवल बताते हैं जब intensity में चेंज किया जाता है। तो जीरो decibel का साउंड वो साउंड है जिसको हम सुन सकते हैं, मिनिमम intensity या मिनिमम decibel का वो साउंड है। फिर हम बात कर लेते हैं अब थ्रेशोल्ड ऑफ पेन की।
थ्रेशोल्ड ऑफ पेन मतलब मैक्सिमम intensity जिसको हम सुन सकते हैं, जिसके आगे intensity के बढ़ाए जाने पर decibel भी बढ़ेगा और फिर हमारे ईयर को नुकसान पहुँचाने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। Threshold of pain watt per metre square में कितना होता है? 1 वाट पर मीटर स्क्वायर। तब फिर बीटा फाइंड करना है आपको, इंक्रीज इन साउंड लेवल, तो यहाँ आएगा 10 लॉग बेस 10, यहाँ आएगा 1। intensity थी कितनी? 10 raise to the power minus twelve watt per metre square, उसको कर कितना दिया? 1 वाट पर मीटर स्क्वायर। तो यहाँ क्या आएगा? यहाँ आएगा 10 रेज टू दी पावर 12, यानी 10 लॉग 10, 10 टू दी पावर 12। अब इसका आंसर क्या होगा? इसका मतलब क्या होता है? 10 के ऊपर क्या पावर रेज करें कि 10 रेज टू दी पावर 12 आ जाए, तो ये तो 12 ही होगा। ये 12 इंटू 10 यानी ये हो गया 120 decibel. तो आपको एक आइडिया हुआ कि हमारी जो लिमिट ऑफ, लिमिट ऑफ हियरिंग होती है, लिमिट ऑफ हियरिंग, अब तक आप बोलते थे कि वो है 10 raise to the power minus twelve watt per metre square से 1 वाट पर मीटर स्क्वायर। उसी को आप कह सकते हो कि वो है from 0 decibel to 120 decibel. 120 decibel से ज्यादा यदि साउंड लेवल हुआ तो हमारे कान को नुकसान पहुँच सकता है। अब नॉर्मल कन्वर्सेशन का साउंड लेवल कितना होता है, तो याद रखना चाहिए वो होता है 50 से 60। आजकल कुछ ऐप भी आने लगे हैं फोन में, आप उसको देख सकते हैं। किसी कमरे में आप बैठे हैं और वहां पर पंखा चल रहा है, कूलर चल रहा है, तो साउंड लेवल कितना है उसको आप उस ऐप से चेक कर सकते हैं। तो आप देखेंगे नॉर्मल कन्वर्सेशन में वो 50 से 60 के अराउंड आएगा। ये नॉर्मल कन्वर्सेशन का साउंड लेवल है। तो ये दो एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं। उसके अलावा यदि मान लो intensity साउंड की है आई नॉट और इसको बढ़ाकर मान लो आपने कर दिया 100 आई नॉट, तो साउंड लेवल कितना बढ़ जाएगा, ऐसा यदि पूछा है तो क्या कैसे सॉल्व करेंगे? Beta is equal to 10 log base 10 100 I naught, ये यहां आएगा अपॉन आई नॉट, तो यहां मिलेगा हमको 100। अब अपने आप से पूछना है कि 10 के ऊपर कितनी पावर रेज करने से 100 आएगा, 2, 2 इंटू 10 इज 20, 20 decibel.
यानी ये बात सही है कि loudness intensity पर डिपेंड करती है, पर वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में नहीं करती। आप देख रहे हैं intensity को एक से सौ कर दिया और साउंड लेवल में सिर्फ चेंज आया ट्वेंटी decibel का। यही लॉगरिथमिक स्केल होता है। अब ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि intensity I not थी और उसको कर दिया हमने थाउजेंड आई नॉट, तब इंक्रीज इन साउंड लेवल कितना होगा? तो टेन लॉग बेस टेन, यहां आएगा थाउजेंड। और इसका मतलब क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा three. Log is an exponent, मतलब टेन पर रेस की हुई वो पावर जिससे थाउजेंड आंसर आ जाए। थ्री होगा, यहां होगा ये थ्री इंटू टेन, यानी ये हो जाएगा थर्टी decibel. ठीक है, थर्टी decibel. और ये सूदिंग लेवल है, थर्टी decibel के आसपास यदि साउंड हो तो कानों को अच्छा महसूस होता है, तो उससे स्ट्रेन नहीं आता। ठीक है, बहुत ज्यादा यदि decibel होगा तो सिर दर्द की शिकायत हो सकती है, तकलीफ होने लगती है कानों को, बीपी पर भी उसका अफेक्ट आता है। इसलिए आपसे कहा जाता है कि बहुत लाउड साउंड नहीं सुनना चाहिए, वो ईयरफोन्स लगाकर बहुत तेज आवाज में म्यूजिक नहीं सुनना चाहिए, उससे आपके कानों को और बॉडी को नुकसान पहुंचता है। तो आगे एक दो एग्जाम्पल्स और करते हैं, फिर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स पर आएंगे। अब एक एग्जाम्पल की और बात करते हैं। इसके पहले हमें intensity रेशो देकर चेंज इन साउंड लेवल या चेंज इन loudness हमसे पूछा जाता था। इंस्टेड ये भी कह सकते हैं कि यदि साउंड लेवल में चेंज वन decibel हो तो intensity रेशो कितना होगा। स्टैंडर्ड रिजल्ट है, इसको भी आप याद रख सकते हैं। जिस तरह जीरो decibel से करस्पॉन्डिंग intensity, 120 decibel से करस्पॉन्डिंग intensity हमने याद रखी हुई है, वैसे ही इसको भी याद रख सकते हैं। वन decibel यह है चेंज इन साउंड लेवल, हमको intensity रेशो पूछा हुआ है, तो इक्वेशन तो फिर से वही यूज होगा, beta is equal to ten log base ten I by I naught, और यहां सब्सटीट्यूट कर देंगे हम वन decibel, ये भी decibel में था तो decibel कैंसिल आउट हो जाएगा, इधर आएगा वन, टेन को ले जाते हैं एल एच एस में तो हो जाएगा point one, one by ten is equal to log base ten I by I naught, ऐसी इक्वेशन बनेगी। अब हमको लेना पड़ेगा एंटी लॉग। एंटी लॉग का मतलब यह है कि टेन के ऊपर पॉइंट वन की पावर रेस करने से आई बाय आई नॉट आ जाएगा, क्योंकि लॉग इज एक्सपोनेंट, मतलब टेन पर पॉइंट वन की पावर रेस कर देंगे तो आई बाय आई नॉट आ जाएगा। इसी बात को ऐसे लिखते हैं मैथ्स की लैंग्वेज में, anti log point one is equal to I by I naught. Table से इसकी वैल्यू लेंगे या फिर आप ट्रिक भी इसकी जानते हैं, मैंने वो लॉगरिथम वाले वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। एंटी लॉग पॉइंट वन ये होगा वन पॉइंट टू सिक्स, यानी I is equal to हो जाएगा one point two six I naught. इसी बात को हम ये ऐसा कह सकते हैं कि यदि intensity छब्बीस परसेंट बढ़ा दें तो साउंड लेवल में वन decibel का चेंज आ जाता है। तो इस रिजल्ट को भी याद रखेंगे। अब अभी तक हम रेफरेंस intensity आई नॉट को बना रहे थे, पर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, रेफरेंस हम किसी भी intensity के साउंड को अज्यूम कर सकते हैं। ऐसा एक फॉर्मूला फिर बना लिया करेंगे, sound level two S L two minus S L one. कहने का मतलब यह है कि यह है रेफरेंस साउंड, उसका लेवल है एल वन, उसके करस्पॉन्डिंग जो साउंड लेवल होगा उसको क्या लिखेंगे हम, intensity यदि I one हो तो उसको हम लिखेंगे टेन लॉग, यहां आएगा I one upon I naught, ये सेकेंड टर्म में लिख रहा हूं, ये वाली एस एल वन, और ये है एस एल टू, उसको क्या लिखेंगे टेन लॉग, एक फॉर्मूला बना रहे हैं I two upon I naught. अब की बार वो रेफरेंस जो है वो, वो कितना है, वो है I one. तीन इंटेंसिटीज हैं देखो, आई नॉट, I one और आई टू। इसके करस्पॉन्डिंग साउंड लेवल है एस एल वन, इसके करस्पॉन्डिंग है एस एल टू। ये हमको गिवन है, ये हमको फाइंड करना है मान लो। तो ऐसे ही लिखेंगे ना, एस एल टू बराबर क्या होगा, ten log I two by I naught minus ten log I naught I one upon I naught, और यहाँ टेन कॉमन लेकर log m minus log n लगा देंगे, लॉग एम अपॉन एन। तो लॉग एम मतलब ये I two upon I naught upon N, इसे डिवाइड करेंगे, यहाँ आएगा आई नॉट, यहाँ आएगा I one, ये आई नॉट कैंसिल आउट, तो फॉर्मूला ऐसा बन जाएगा ten log base ten I two upon I one is equal to change in sound level. तो अब यहां पर आप देख रहे हैं रेफरेंस कौन हो गया है, not I naught but I one. तो ये फॉर्मूला हम यूज किया करेंगे जब हमको ऐसी क्वांटिटीज दी होंगी, कोई साउंड लेवल दिया होगा उसके करस्पॉन्डिंग intensity, दूसरे वाले की intensity दे के साउंड लेवल में चेंज पूछेंगे, या फिर Sound level में चेंज देकर intensity पूछेंगे तब ये फॉर्मूला हमको लगाना है। तो बिल्कुल वैसा ही फॉर्मूला है इस जैसा, आई बाय आई नॉट की जगह I two upon I one हमको याद रखना चाहिए। ये भी आंसर decibel में ही होगा। तो अब थियरी बहुत हो गई है, अब हम प्रॉब्लम्स करेंगे प्रीवियस ईयर में आई हुई भी और कुछ नई प्रॉब्लम्स। तो अब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में ये पहली प्रॉब्लम करेंगे। The intensity level of a sound wave is said to be 4 decibel. मतलब क्या है कि रेफरेंस intensity आई नॉट यानी ten raise to the power minus twelve watt per metre square मानने पर साउंड लेवल है 4 decibel और मान लेते हैं कि इसके करस्पॉन्डिंग intensity है आई। आगे क्या बोल रहे हैं, if the intensity of the wave is doubled, intensity two I जब कर दी, then the intensity level of the sound as expressed in decibels would be. तो क्या इंफॉर्मेशन दी है, आई नॉट है रेफरेंस intensity और 4 decibel है साउंड लेवल जब intensity है मान लो आई वन, ये केस 1। और फिर क्या किया, intensity को डबल कर दिया, intensity कर दी मान लो टू आई वन, तब साउंड लेवल कितना हो जाएगा, ये हमसे पूछा हुआ है। तो हम दो इक्वेशंस बना लेंगे और उनकी सॉल्विंग से फिर ये हम निकाल लेंगे साउंड लेवल नया वाला। तो इस डेटा से हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं 4 decibel is equal to 10, formula आपको पता है, यह beta is equal to 10 log base 10 intensity I one upon reference intensity I naught, ये इक्वेशन 1 हो गई। और इस डेटा से क्या लिखेंगे, हमको चाहिए साउंड लेवल 2, एस एल टू लिख देते हैं उसे, या बीटा 2 आप लिख सकते हैं, is equal to 10 log base 10 intensity I two, और आई टू कितना है two I one, two I one upon I naught, क्योंकि intensity डबल कर दी है, बस इसको हमें सॉल्व करना है। तो अब S L two minus four equation two minus equation one कर देते हैं। तो ये एल एच एस में, आर एच एस में 10 कॉमन आएगा, पहले आएगी ये वाली टर्म और फिर ये, और फिर लगा देंगे log m minus log n का फॉर्मूला, तो वो होता है लॉग एम अपॉन एन। तो ये आएगा यहाँ two I one upon I naught, ये न्यूमरेटर में था और ये डिनोमिनेटर में था, रेसिप्रोकेट होकर I naught upon I one हो जाएगा। या I naught cancel, I one cancel होकर यहाँ बचता है 2, तो 10 लॉग बेस 10 और यहाँ आएगा 2, और लॉग 2 की वैल्यू कॉमन लॉगरिथम की ये सब वैल्यूज याद रहती हैं, नहीं याद है तो इसको याद कर लेना चाहिए। इसको आप 0.3 ले सकते हैं, 0.3 ले लेते हैं। तो S L two minus four is equal to ten into point three, ये हो जाएगा 3 decibel. तो एस एल टू मतलब नया साउंड लेवल हो जाएगा 4 plus 3 that is 7 decibel. और ये इस क्वेश्चन का आंसर है and so option C is correct. अब अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन 2 बहुत ही आसान है। How many times more intense is 90 decibel sound than 40 decibel sound. मतलब क्या है कहने का कि 40 decibel Sound से कितना इंटेंस है 90 decibel का साउंड। तो फिर से हम साउंड लेवल वाली इक्वेशन यूज करेंगे। 40 decibel के लिए क्या लिखेंगे, 40 is equal to 10 log, क्या लिखेंगे, इसको लिख लेते हैं आई वन और reference intensity I naught base 10। ये 40 decibel के करस्पॉन्डिंग इक्वेशन लिख लिया और दूसरा है 90 decibel, तो 90 is equal to 10 log base 10 I two upon I naught. ऐसी दो इक्वेशंस बना लेंगे और फिर इक्वेशन 2 में से इक्वेशन 1 को सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो 90 माइनस 40 यहाँ हो जाएगा ये 50 इज इक्वल टू, यहाँ 10 कॉमन आएगा और फिर log m minus log n का फॉर्मूला लगा देंगे, log m upon n, यानी यहाँ क्या आएगा log पहले ही आएगा, ये न्यूमरेटर में था I two upon I naught और ये डिनोमिनेटर में था, तो ये हो जाएगा I naught upon I one ऐसा आएगा और यहाँ होगा बेस 10, या आई नॉट कैंसिल। हमको ये intensity रेशो ही चाहिए जब साउंड लेवल कितना हो गया है, 40 से 90 हो गया है, तो बस इसको डिवाइड कर दें तो ये हुआ 5, 5 is equal to log base 10 और यहाँ क्या आएगा I two upon I one. अब लॉग में लिखी हुई इस इक्वेशन का मतलब आप समझते हैं, इसका मतलब होता है 10 के ऊपर 5 की पावर यदि रेस कर दें तो क्या मिलेगा I two upon I one. तो I two upon I one will be 10 raised to the power 5। यही रेशो हमसे पूछा हुआ था, हमसे पूछा था how many times more intense, मतलब आई टू बराबर होगा 10 raise to the power 5 into I one, यानी intensity को 10 raise to the power 5 times करने से 40 decibel का साउंड था और वो हो जाएगा 90 decibel का, यानी 50 का चेंज आ जाएगा जब intensity ratio 10 raise to the power 5 होगा। And so option D is correct. तो अब अगला क्वेश्चन थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, क्या बोला है, if the pressure amplitude in a sound wave is tripled then by what factor the intensity of sound wave is increased. अब आपको पता है कि intensity ये एम्पलीट्यूड स्क्वायर से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। और क्योंकि साउंड वेव ये प्रेशर वेव भी कहलाती है, इसमें प्रेशर के चेंजेस होते हैं, तो इसी बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, स्क्वायर ऑफ प्रेशर। हमसे क्या बोला हुआ है, प्रेशर एम्पलीट्यूड को, इसको आप चाहें तो पी नॉट भी लिख सकते हैं, प्रेशर एम्पलीट्यूड। तो प्रेशर एम्पलीट्यूड को तीन गुना करने पर intensity साउंड वेव की कितने गुना हो जाएगी, तो पी को थ्री टाइम्स करेंगे तो intensity नाइन टाइम्स हो जाएगी। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन करेंगे। तो अभी अगला question, a line source emits a cylindrical expanding wave. If the medium absorbs no energy, then the amplitude will vary with distance r from the source as proportional to. किसके बारे में बात हो रही है? एम्पलीट्यूड के बारे में। और पूछा क्या है हमसे कि एम्पलीट्यूड r के साथ किस तरह वेरी होता है। और बात हो रही है किसी लाइन सोर्स की। तो लाइन सोर्स के लिए याद रखें कि intensity r से होती है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, क्योंकि ये सोर्स कैसा है, लाइन सोर्स। कोई पॉइंट सोर्स होता तो यहां पर आता आर स्क्वायर। तो I is proportional to one upon R, और आई और एम्पलीट्यूड में क्या रिलेशन होता है, intensity is directly proportional to square of amplitude. हमसे पूछा हुआ है इन दोनों के बीच में रिलेशन। तो साफ तौर पर आप क्या करोगे, आप स्क्वायर रूट ले लोगे, केवल इतना पार्ट हमको देखना है। तो ए प्रोपोर्शनल टू हो जाएगा one upon R raise to the power half, square root लेने पर, यानी A proportional to R raised to the power minus half, यानी प्रोपोर्शनल टू लिखा हुआ है और इसलिए लिखेंगे A is proportional to R raise to the power minus half. Inverse proportion बोला होता तो फिर ये कहते हैं हम कि amplitude is inversely proportional to R raise to the power half. हाल फिलहाल आंसर सी इज करेक्ट। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। The intensity level of sound A is two bel greater than that of B. How many times more intense is the sound A compared to that of B? हमको intensity रेशो चाहिए है और ये कंडीशन दी हुई है। Intensity level of sound A is two bel greater than that of B. तो साउंड लेवल ए का क्या बोला हुआ है, साउंड लेवल ए का कितना ज्यादा है, दो ज्यादा है। इसको लिख लेते हैं एस एल ए। ये टू Bel ज्यादा है, Bel को अंडरलाइन कर लेना चाहिए। आपको याद आया होगा कि उस रिलेशन में फिर हमको टेन का मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है साउंड लेवल वाले रिलेशन में, क्योंकि हमको intensity या loudness Bel में दी हुई है। तो S L A is two more.
then S L B, ये कंडीशन दी हुई है। अब आप चाहें तो डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर लें या फिर एस एल ए को क्या लिख सकते हैं, साउंड लेवल ए का उसको लिख सकते हैं बगैर उस 10 की वैल्यू के। यहाँ 10 नहीं लिखेंगे क्योंकि ये Bel में दिया हुआ है। लॉग यहाँ क्या लिखेंगे, आई ए, उसकी intensity Sound की upon reference intensity I naught, bell में एस एल ए की वैल्यू लिखी। इसी तरह एस एल बी भी लिखेंगे, उसको इस तरफ लाते हैं एल एच एस में, तो लॉग यहाँ होगा I B upon I naught, ऐसी इक्वेशन बना लेंगे। और ये किसके बराबर है, ये बराबर है 2 के, और यहाँ log M minus log N formula लगा देंगे, वो होगा log M upon N, log M upon N मतलब ही I A upon I naught upon I B upon I naught, ये रेसिप्रोकेट होकर I naught upon I B हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा इज इक्वल्स टू 2, ये आई नॉट कैंसिल। अब इस इक्वेशन का मतलब आप जानते हैं, मैं फिर से इसको लिखता हूं यहाँ, log base 10 I A upon I B is equal to 2। इसका मतलब यह है कि 10 के ऊपर 2 की पावर रेस कर दें तो कितना मिलता है, आई ए अपॉन आई बी, और यही हमको चाहिए था। ये हुआ 100, यानी रिलेशन तो यह है I A is 100 times I B, जो मल्टीप्लिकेशन फैक्टर है वो कितना है 100, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। बस इसमें यदि आप यहाँ 10 ले लेंगे गलती से, यहाँ ध्यान नहीं देंगे, यदि ये decibel में होता तो फिर यहाँ पर 10 आता, यहाँ भी 10 आता और फिर यहाँ पर भी 10 आता, तो आंसर गलत हो सकता है, या फिर हमको लगेगा कि हम कुछ गलती कर रहे हैं या फिर प्रॉब्लम गलत है। ऐसा नहीं है, यहाँ ध्यान देंगे इस वैल्यू के ऊपर। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्या बोला है पार्ट ए में, the power of sound from the speaker of a radio is 20 milliwatt. यहां पर आप इसको फ्रॉम कर लेना, the power of a sound from the speaker of a radio is 20 milliwatt. By turning the knob of volume control the power of sound is increase to 400 milliwatt. अब 20 मिलीवाट यूनिट से पता लग रहा है कि यह है पावर, यानी उस स्पीकर की पावर बढ़ा दी है by turning the knob of volume control. 20 milliwatt से कितना कर दिया, 40 मिलीवाट। हमसे पूछा क्या है, what is the power increase in decibel as compare to the original power. अब intensity और पावर intensity क्या होती है? वो होती है energy crossing per unit area per unit time, और एनर्जी पर यूनिट टाइम वो होती है पावर, यानी पावर पर यूनिट एरिया, उसी को तो intensity कहते हैं। तो यहाँ ए तो कांस्टेंट होगा, मतलब वो हमारी साउंड लेवल के चेंज के उस फॉर्मूले में beta is equal to 10, यहाँ क्या आएगा लॉग बेस 10, बेस 10, यहाँ पर आता है आई अपॉन आई नॉट। इस फॉर्मूले में हमको आई बाय आई नॉट की जगह क्या कर देना चाहिए, पी अपॉन पी नॉट, क्योंकि पी और आई ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे, पी और आई ये होंगे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, और इसलिए जैसा यहाँ रेशो intensity का है वैसा हम पावर का रेशो भी यहाँ लिख सकते हैं, यानी हम लिख सकते हैं 10 log P upon P naught. अब यहाँ पी नॉट कितना है, पी नॉट मतलब रेफरेंस वाला पावर, जो पहले था पावर वो कितना है 20, और अब कितना हो गया बाद में 400, तो यहाँ आएगा 400, यहाँ आएगा 20, कितना आ गया फिर यहाँ, यहाँ आ जाएगा 20, 10 लॉग 20 ऐसा हो जाएगा। और बेस कितना है, बेस है 10। अब इसको आपको सॉल्व करना आता होगा, लॉग 20, 20 को हम क्या लिख सकते हैं, 20 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू टेन, और यहाँ फिर एक लॉग की प्रॉपर्टी लगा देंगे, log m plus log n, ठीक है, ये प्रॉपर्टी लगा दी। अब लॉग 2 की वैल्यू कितनी होती है, 0.3, लॉग 10 होता है 1, लॉग 10 इज 1, तो यहाँ आ जाएगा 1.3, यहाँ आ जाएगा 1.3 इंटू 10, यानी कितना हो जाएगा 13 decibel. 13 decibel मतलब पावर कितनी यदि बढ़ा दी जाए, पावर बढ़ा दें यदि 20 मिलीवाट से 400 मिलीवाट, तो साउंड लेवल कितना बढ़ जाएगा, 13 decibel. 13 decibel with respect to power जब कितनी थी 20 मिलीवाट, जब जो कुछ साउंड लेवल मिल रहा था उस समय 20 मिलीवाट पर, उसको यदि 400 मिलीवाट करने से तो 13 का डिफरेंस आ जाएगा। यानी पहले वो यदि x थी साउंड लेवल तो अब वो हो जाएगी x प्लस 13। तो ये पार्ट ए हमने सॉल्व किया। फिर क्या बोल रहे हैं पार्ट बी में, how much more intense is 80 decibel sound than 20 decibel whisper.
तो Sound लेवल में चेंज, फिर से वो दो इक्वेशंस बना के करो, या फिर सीधे क्या करो, 80 माइनस 20 यानी 60 एल एच एस में, और यहाँ क्या लिखेंगे, क्योंकि अब ये decibel है, ध्यान देना, तो यहाँ आएगा 10 लॉग रेफरेंस वाली ये हो जाएगी 20 decibel के corresponding. How much more intense is 80 decibel, तो यहाँ पर आएगा 20 decibel के करस्पॉन्डिंग intensity और यहाँ आएगी 80 के करस्पॉन्डिंग intensity. ऐसी इक्वेशन बना लेंगे और इसको उधर ले जाएं तो ये हुआ छह, छह बराबर log I eighty upon I twenty, ऐसा बेस 10। और इसका मतलब आप जानते ही हैं, इसका मतलब ये हुआ I eighty upon I sixty equals to ten to the power six, ten to the power six. तो यही हमारा आंसर होगा, यानी I eighty is ten raise to the power six times I sixty. तो ये दो पार्ट्स थे, इन दोनों पार्ट्स के आंसर्स हैं। अब अगला क्वेश्चन करेंगे, question number 7। A sound has an intensity of 5 into 10 to the power minus 8 watt per meter square. तो एक करेक्शन तो आपको यहाँ करना है। A sound has an intensity of 5 into 10 to the power minus 8 watt per meter square. What is the sound level in decibel? दूसरा करेक्शन यहाँ पर। तो अब कैसे करेंगे इसको? तो अनलेस स्टेटेड जो हमारी रेफरेंस intensity होगी वो कितनी होगी, 10 to the power minus twelve watt per meter square. हमको बताना है intensity I equals to 5 into ten to the power minus eight watt per meter square के करस्पॉन्डिंग Sound लेवल कितना होगा। अब एस एल वन कितना होगा, वो तो होगा 0 decibel, क्योंकि वही रेफरेंस है। हमको चाहिए एस एल टू, और एस एल टू कैसे आएगा, तो S L two minus S L one. इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं 10 log base 10, reference intensity यहां आएगी और वो कितनी है, 10 to the power minus twelve, और ये गिवन intensity कितनी है, 5 into ten to the power minus eight. इसको सॉल्व करना है, इसको तो 0 कर लेंगे, एस एल टू हमको मिल जाएगा। तो 10 लॉग यहाँ क्या होगा, 5 टाइम्स, इसको ऊपर ले जाएंगे तो 10 टू दी पावर कितना हो जाएगा, ये 4 ऐसा हो जाएगा। और फिर लॉग एम इंटू एन ये फॉर्मूला लगा देंगे, तो log m plus log N, उसको भी आप चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं एन लॉग एम वाला फॉर्मूला लगाकर, तो ऐसा हो जाएगा सब, और ये तो इजीली सॉल्व हो जाएगा। इसकी वैल्यू रटी होती है हमको, लॉग 5 इज 0.7, तो S L two is equal to ten into point seven plus four, क्योंकि इसकी वैल्यू 1 होगी, तो ये हुआ 4.7 इंटू 10 यानी 47 decibel, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो जब intensity 5 into ten to the power minus eight watt per metre square हो, तब साउंड लेवल decibel में होगा 47, जब हमने रेफरेंस इसको बनाया हुआ है, इसके करस्पॉन्डिंग साउंड लेवल 0 decibel होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 8। क्या बोला है इस क्वेश्चन में? A certain sound level is increased by an additional 30 decibel. 30 decibel यदि साउंड लेवल का डिफरेंस लाना हो, चेंज लाना हो या इंक्रीज लाना हो, तो intensity को कितना बढ़ाना पड़ता है उसके लिए ये इक्वेशन लगाएंगे। ये हो गया beta is equal to 10 log I upon I naught. ऐसी इक्वेशन बनाकर पहले ये देखते हैं कि 30 decibel यदि इंक्रीज लाना हो साउंड लेवल में तो intensity का हमको क्या करना होता है। इसको सॉल्व करेंगे तो ये होगा 3 is equal to log base 10 I by I naught, और इसका मतलब आप जानते हैं I by I naught, I by I naught is equal to ten raise to the power 3, यानी intensity को हमें 1000 टाइम्स करना होगा तब decibel वैल्यू 30 से बढ़ता है। अब यहाँ इस क्वेश्चन में बोला है a certain sound level is increased by an additional 30 decibel, मतलब decibel वैल्यू मान लो थी बीटा, बीटा को हम लिख लेते हैं 10 log I upon I naught, और इसको इंक्रीज कर दिया है कितने से इंक्रीज कर दिया है 1000 टाइम्स, तो यहाँ क्या आने लगेगा, यहाँ आने लगेगा, अब आप यहाँ कर देंगे क्या 1000 और ये आई रख लेंगे तो आई तो कैंसिल हो जाएगा, ten raise to the power 3 आएगा, तो 10 log ten raise to the power 3, ये नई हो जाएगी साउंड लेवल, बीटा 1 कह देते हैं इसको। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, 10 आ गया common, log m plus log n, log m into n होगा, यानी log base 10 I by I naught into ten raised to the power three, ऐसी इक्वेशन बन जाएगी। अब ये कुछ और नहीं है बल्कि ये क्या है, ये है पहले का साउंड लेवल, पहले का साउंड लेवल, और वो कितने टाइम्स हो गया है, ten raise to the power three, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ten raise to the power three times. यानी यदि intensity को ten raise to the power three times कर देंगे तो साउंड लेवल एडिशनली थर्टी डीबी से बढ़ जाएगा। अगले पार्ट में क्या बोल रहे हैं, find the factor by which part A its intensity increases, यही आंसर है। B its pressure amplitude increases. तो intensity और एम्पलीट्यूड में तो ये रिलेशनशिप है, तो amplitude is directly proportional to square root of intensity, और यही रिलेशन होगा प्रेशर के साथ में। तो intensity क्योंकि क्या कर दी हमने, intensity ten raise to the power three कर दी है, हमसे पूछ रहे हैं प्रेशर एम्पलीट्यूड, पी की बात कर रहे हैं। तो intensity यदि कितनी कर दी आपने ten raise to the power three, तो ये हो जाएगा ten to the power three by two, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। मतलब ten to the power three by two से इंक्रीज होगा प्रेशर एम्पलीट्यूड। तो ये इस क्वेश्चन के आंसर्स हैं।